हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019। ये इसका जो है वो पार्ट 3 है, ठीक है। कौन सा है ये? पार्ट 3। इससे पहले हमने पार्ट 1 और पार्ट 2 जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं। हमने 72 धारा तक जो है वो कंप्लीट कर लिया था, ठीक। तो उसके आगे आज से जो है वो स्टार्ट करेंगे। तो यदि आप लोगों ने पार्ट 1 और पार्ट 2 नहीं देखा हो तो सबसे पहले पार्ट 1 और पार्ट 2 जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक बात और कहना चाहूंगा कि यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द जो है वो सब्सक्राइब जो है वो कर लीजिएगा और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। और यदि अभी तक आप लोगों ने फूड इंस्पेक्टर के लिए टेस्ट सीरीज यदि ज्वाइन नहीं किया हो तो आप टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करिए। टेस्ट 1 और टेस्ट 2 जो है वो हो चुके हैं, लेकिन फिर भी आप इनको दे सकते हैं यदि आप ज्वाइन करेंगे तो, ठीक है। तो इसको ज्वाइन करना आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में जो है वो कहां तक कर लिया था, तो हमने जो है वो अध्याय 4 तक जो है वो कर लिया था, ठीक है। आज से जो है अब ये अध्याय 5 जो है वो स्टार्ट करेंगे। तो इसलिए कह रहे हैं कि पहले पार्ट 1 और पार्ट 2 को जरूर देख लीजिएगा, उसके बाद में ही जो है वो आप आइएगा और पार्ट 3 को जो है वो देखिएगा। तो आज जो है वो अध्याय 5 मध्यस्थता जो है वो देखना है, ठीक है। मध्यस्थता को जो है वो मध्यस्थता भी कहा जाता है, ठीक। तो उसको जो है वो देखेंगे, ठीक है। तो देखिए कहां तक हमने कर लिया था, तो हमने 72 तक जो है वो कर लिया था, धारा 72 तक, ठीक। यहां तक हमारा हो गया था आदेश के अनुपालन के लिए शास्त्रीय दंड तक, ठीक है। अब देखते हैं अध्याय 5 मध्यस्थता, मध्यस्थता या मध्यस्थता, इसको आप दोनों बोल सकते हैं, ठीक है। उपभोक्ता और जो है वो विनिर्माणकर्ता दोनों के बीच की जो है वो, या उपभोक्ता या विक्रय करने वाले के बीच की जो है वो मध्यस्थता कराने वाले को मध्यस्थता कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर देखते हैं कि अगर कोई वाद विवाद हुआ हो तो बीच में जाकर मध्यस्थता कराना, उसको कहते हैं मध्यस्थता, ठीक है। इसमें जो है वो धारा 74 उपभोक्ता मध्य सॉरी उपभोक्ता मध्यस्थता सेल की स्थापना जो है वो धारा 74 के अंदर में दी गई है। तो 72 तक हमने कर लिया, धारा 74 अध्याय 5 का मध्यस्थता और धारा 74। तो धारा 74 को आपको याद रखना है कि उपभोक्ता मध्यस्थता सेल की स्थापना या मध्यस्थता सेल की स्थापना किस प्रकार जो है वो होती है, ठीक। देखिए, जो अगर वाद विवाद यदि दो पक्षों के बीच में हुआ है तो उनके बीच में जो है वो सलाह कराने वाला या उनके बीच में जो है मध्यस्थता कराने वाला, उसी को मध्यस्थता भी कहते हैं, ठीक है। ये तो समझ गए होंगे आप। तो धारा 74 के अंदर में उपभोक्ता मध्यस्थता सेल जो होता है उसकी स्थापना के बारे में बताया गया है। तो इसकी स्थापना कैसी होती है, तो केंद्र सरकार अधिसूचना जारी कर कर एक राष्ट्रीय उपभोक्ता मध्यस्थता सेल की जो है वो स्थापना कर सकती है। कौन? केंद्र सरकार। ठीक है, कहां पर? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता मध्यस्थता सेल की स्थापना जो है वो कर सकती है। और राज्य में और जिले में, देखिए राज्य और जिला स्तर में राज्य सरकार अधिसूचना जारी करके मध्यस्थता सेल व जिला मध्यस्थता सेल की स्थापना कर सकती है। तो केंद्र सरकार जो है वो राष्ट्रीय उपभोक्ता का करेगी और राज्य और जिला स्तर पर राज्य सरकार अधिसूचना जारी कर कर राज्य मध्यस्थता सेल और जिला मध्यस्थता सेल की स्थापना करेगी। तो ये दोनों पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। उपभोक्ता और विक्रेता के बीच वाद विवाद को यह सेल क्या करती है, उसका निपटारा करती है, ठीक है। तो उपभोक्ता और विक्रेता के बीच का जो वाद विवाद है उसको कौन जो है वो निपटारा करेगी, तो मध्यस्थता वाला, ठीक है। तो ये जो है वो ये सेल करती है, ठीक है। अब देखते हैं परिभाषाओं में, तो इनकी परिभाषाओं में देखिए कुछ है। तो उपभोक्ता सॉरी अधिनियम से उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 अभिप्रेत है। और आयोग से क्या होता है, तो आयोग से जिला आयोग, राज्य आयोग अथवा राष्ट्रीय आयोग जो है वो अभिप्रेत होता है। यदि आयोग की बात की जा रही है तो आयोग जो होगा वो जिला आयोग भी हो सकता है, राज्य आयोग भी हो सकता है, राष्ट्रीय आयोग भी हो सकता है, ठीक है, उससे अभिप्रेत है। मध्यस्थता धारा चौहत्तर के प्रावधानों के अनुसार अभिप्रेत है। यह मैंने अभी आपको बता दिया कि धारा चौहत्तर के अंदर में उपभोक्ता मध्यस्थता सेल की जो है वो स्थापना की जाती है, ठीक। पैनल से मतलब है कि धारा पचहत्तर की उपधारा एक के अधीन आयोग द्वारा तैयार किए गए मध्यस्थतों का पैनल से अभिप्रेत है, मतलब पैनलीकरण वो धारा पचहत्तर के अंदर में दिया गया है, ठीक है। समझौता से मतलब है या समझौते से मध्यस्थता की कार्यवाही से समझौता अभिप्रेत है, ठीक, मतलब समझौता, समझौता को ही मध्यस्थता कहते हैं, उसके अलग अलग नाम हो सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं धारा पचहत्तर के अंदर में, जिसके अंदर में दिया गया है मध्यस्थतों का पैनलीकरण, ठीक है। इसको आप कुछ भी पढ़ सकते हो, आप पढ़ लीजिएगा, मध्यस्थ मध्यस्थता पढ़ सकते हो, मध्यस्थता पढ़ सकते हो, ठीक है, कुछ भी पढ़ सकते हो, समझौता कराने वाला भी बोल सकते हो आप इसको। तो इनका जो है पैनलीकरण तो कौन करता है, तो आयोग की चयन समिति जो है वो इनका पैनलीकरण मतलब इनको बनाता है, ठीक है, पैनल बनाते हैं इनके लिए, ठीक है, आयोग की चयन समिति। तो जो भी आयोग होगा, आयोग का मतलब क्या हुआ, जिला आयोग, राज्य आयोग या राष्ट्रीय आयोग। आयोग से मतलब यही होता है। आयोग की परिभाषा मैंने आप लोगों को बता दी थी, तो आयोग से मतलब यही होता है। देखिए यहाँ लिखा आयोग से मतलब है जिला आयोग, राज्य आयोग या राष्ट्रीय आयोग। तो उनके जो है चयन समिति वाले जो है वो उनका पैनलीकरण करते हैं, ये दिया गया है धारा पचहत्तर के अंदर में, ठीक है। कार्य क्या हो सकते हैं इनके, तो पैनलकृत मध्यस्थता की सूची रखना, जो सूची है वो बनाकर रखना, पैनल द्वारा निपटाए गए मामलों की सूची तैयार करना, तो जो पैनल जो डिसाइड करेगी, जो मामले निपटाएगी उसके जो है वो उसकी सूची तैयार करना, कार्यवाही का लेखा जोखा रखना, जो भी कार्यवाही करेगा उसका लेखा जोखा तैयार करना, अन्य जानकारी जो विनिमय द्वारा जारी किए जाए या उनका लेखा जोखा रखना, ठीक है, दैनिक क्रियाकलापों का लेखा जोखा रखना, ये सभी कार्य जो है वो मध्यस्थता जो है वो या मध्यस्थता जो है वो करती है, ठीक है।
रिपोर्ट, अब रिपोर्ट भी जो है वो देखिए, अब इतने सारे कार्यवाही करेंगे, इनकी सूची तैयार करेंगे, ठीक है, इनका लेखा जोखा रखेंगे, अपने क्रियाकलाप का लेखा जोखा रखेंगे, निपटारे का लेखा जोखा रखेंगे, तो इनको इनका मासिक रिपोर्ट तैयार करना पड़ता है और मासिक रिपोर्ट जो है वो केंद्र या राज्य सरकार को सौंपना होता है, ठीक है। मासिक रिपोर्ट जो है वो केंद्र हो तो केंद्र, राज्य हो तो राज्य को सौंपना पड़ेगा। राज्य के अंदर में राज्य और जिला दोनों का जो है वो राज्य सरकार के पास में, केंद्र है तो राष्ट्रीय, ठीक है। तीन माह की रिपोर्ट तैयार कर जिस आयोग से संबंधित है उस आयोग को भी देना होता है। देखिए मासिक रिपोर्ट तो तैयार करके देना ही होता है, लेकिन तीन माह का रिपोर्ट भी जो है वह तैयार कर कर जिस आयोग से संबंधित है उस आयोग को देना पड़ता है। तो ये इनके क्या है, कार्यकलाप है मध्यस्थता या मध्यस्थता के, ठीक है, जो अध्याय पांच के अंदर में धारा चौहत्तर से चालू होती है, ठीक है। बहुत ही इजी शब्दों में मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूं, किताबों से आपको समझने में बड़ी प्रॉब्लम होती है, तो यहां पर देखिए समझने की कोशिश करिएगा, जो बता रहे हैं, जो समझाने की कोशिश कर रहे हैं उसको जो है वो अच्छे से सुनिएगा। यदि एक बार में समझ में नहीं आता तो ऐसे कमेंट सेक्शन में मत लिखिए कि सर समझ में नहीं आ रहा। एक बार में समझ में नहीं आ रहा, दूसरी बार जो है वो फिर से उसको सुनिए, सुनते रहेंगे, लिखते रहेंगे, नोट डाउन करते रहेंगे तो आपको ऑटोमेटिक जो है वो सब चीज समझ में आ जाएगा। अब ये जो पैनल जो है उसके जो है वो अर्हताएं क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है उसकी, कि कौन इस उसमें जा सकता है पैनल में। तो देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा कि भारत के उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश जो है वो इस पैनल में रह सकते हैं, उच्च न्यायालयों के सेवानिवृत्त न्यायाधीश इस पैनल में हो सकते हैं, उपभोक्ता आयोग के सेवानिवृत्त सदस्य इस आयोग में रह सकते हैं, दस वर्षों से अधिक का अनुभव रखने वाले सेवानिवृत्त न्यायिक अधिकारी जो है वो इसके पैनल में जा सकते हैं, न्यूनतम पंद्रह वर्ष का अनुभव रखने वाले विशेषज्ञ भी इसके पैनल में जा सकते हैं, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है, यहां से क्वेश्चन जो है वो बनाया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद इनके कार्यकाल जो होंगे वो पांच वर्षों का होगा, ये तो एकदम नोट डाउन कर लीजिए, आईएमपी है। कार्यकाल से संबंधित जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये जो है वो पांच वर्षों का इनका कार्यकाल होगा मध्यस्थता या मध्यस्थता का। दोनों पक्षों में यदि करार हो गया हो, जैसे दो पक्ष हैं, उपभोक्ता और जो दोनों दो पक्ष होते हैं ना, तो उन दोनों पक्ष में यदि करार हो जाता है तो दोनों को क्या करना पड़ता है, हस्ताक्षर करना पड़ता है। जैसे मध्यस्थता एक और दो, दो पक्ष हैं, दो पक्षों के बीच की कड़ी है मध्यस्थता, और इन दोनों में मध्यस्थता कराने में, वो करार कराने में कारगर साबित होती है, मतलब दोनों जो है वो अपनी बातों पर या अपने फैसले पर करार करते हैं, तो दोनों को क्या करना पड़ेगा, हस्ताक्षर करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पर यही दिया गया है कि दोनों पक्षों में यदि करार हो जाता हो तो दोनों पक्ष हस्ताक्षर करेंगे, ठीक है। करार के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती। अब ये क्यों बोला गया कि करार के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती? तो दो पक्ष हैं, ये पहला पक्ष है, ये दूसरा पक्ष है, दोनों अपनी सहमति से जो है वो करार कर रहे हैं, ठीक है, ये दोनों पक्ष जो है वो अपनी सहमति से मध्यस्थता के साथ में करार कर रहे हैं, मतलब एक दूसरे से करार कर रहे हैं, तो अपील नहीं करेंगे फिर, ठीक है। तो करार के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती। जब दोनों एक दूसरे के साथ में मिलकर जो है वो करार कर रहे हैं, एक दूसरे की बात रख रहे हैं, एक दूसरे का बात मान रहे हैं, तो फिर अपील करने का यहाँ कारण नहीं बनता। तो यही बोला गया है कि करार के विरुद्ध कोई अपील नहीं की जा सकती। करार नहीं होने पर मध्यस्थता जो होगा या मध्यस्थता सेल जो होगा वो आयोग को रिपोर्ट देगा, फिर आयोग उस पर कार्रवाई करेगी। अब मध्यस्थता जो है वो अपने बात समझाने के दोनों को प्रयास करेगा, नहीं हो पाएगा तो वो क्या करेगा, आयोग को रिपोर्ट देगा और फिर आयोग उसके ऊपर कार्रवाई करेगा। ये जो है करार होने के बाद भी आयोग को ही रिपोर्ट देंगे ये लोग, ठीक है। जो मध्यस्थता सेल होगी, यदि दोनों के बीच में करार भी हो जाएगा तब भी रिपोर्ट किसको देगा, आयोग को, और नहीं होगा तब भी किसको देगा, आयोग को, ठीक है। जो भी आयोग होगा, राज्य होगा या राष्ट्रीय होगा या जिला स्तर पर होगा, तो उसको ये देगा, ठीक है। ये यहां पर बताया जा रहा है, ठीक। तो ये आप इनको आपको अध्याय पांच जो है समझ में आ गया होगा। अध्याय पांच के अंदर मध्यस्थता या मध्यस्थता, ठीक है। अब आते हैं अध्याय छह की तरफ। अध्याय छह बोलता है उत्पाद दायित्व। अब उत्पाद दायित्व क्या होता है, ठीक है, तो इसको समझने की कोशिश करिएगा। यदि आपने कोई उत्पाद या प्रोडक्ट बनाया है तो उसका दायित्व वो आपका होगा, ठीक है, आपके ऊपर में आएगा कि वो दायित्व आपको निभाना है, उसकी सारी प्रक्रिया आपकी होगी। तो यही यहां पर जो है उत्पाद दायित्व में बताया गया है, ठीक है। जैसे कि इसमें बताया गया है धारा बयासी के अंदर में अध्याय का लागू होना, ठीक है। तो अध्याय के लागू होने में क्या है, तो यह अध्याय उत्पाद विनिर्माता जो उत्पाद का निर्माण करता है द्वारा विनिर्मित उत्पाद सेवा प्रदाय। देखिए दो दो प्रकार का होता है उत्पाद, एक तो होता है कि प्रोडक्ट आप बनाते हैं, एक होता है सेवा सर्विस, ठीक है, दो प्रकार का होता है। तो सेवा प्रदाता या विनिर्माता दो प्रकार के हैं, द्वारा सर्विस की गई तथा उत्पाद विक्रेता द्वारा विक्रय किया गया हो। तो देखिए उत्पाद यदि विक्रय किया गया हो विक्रेता के द्वारा और सेवा जो है प्रदान की गई हो सेवा प्रदाता के द्वारा, उसमें यदि किसी भी त्रुटिपूर्ण उत्पाद द्वारा कार्य किसी हानि के लिए परिवादी द्वारा उत्पाद कार्यवाही के अधीन प्रतिकार के लिए प्रत्येक दावे को लागू होगा। मतलब कि यहां पर यही बोला जा रहा है कि जो विनिर्माता है, जो जो प्रोडक्ट तैयार करता है या जो सेवा देता है, ठीक है, ये दोनों के अंदर में यदि उनने अपने उत्पाद में कोई भी त्रुटिपूर्ण कार्य किया होगा तो जो भी परिवादी होगा वो उसके लिए क्या करेगा, प्रतिकर के लिए दावा कर सकता है, ठीक है। ये यहां पर जो है वो बताया गया है, ठीक। धारा 83 के अंदर में क्या बताया गया, उत्पाद दायित्व की कार्यवाही। देखिए उत्पाद दायित्व की कार्यवाही के अंदर में क्या बोला गया कि उत्पाद दायित्व कार्यवाही त्रुटिपूर्ण उत्पाद के कारण हुई, त्रुटिपूर्ण कारण उसको हुई किसी हानि के लिए यथास्थिति उत्पाद विक्रेता द्वारा विक्रय किए गए किसी त्रुटिपूर्ण उत्पाद द्वारा कारित किसी हानि के लिए परिवादी द्वारा उत्पाद कार्यवाही के अधीन प्रतिकर के लिए प्रत्येक दावे को लागू। यहां पर भी सेम ही चीज बोला गया है, ठीक है, कि यदि जो प्रोडक्ट को बनाता है, ठीक है, विनिर्माता, और जो सेवा को देता है सेवा प्रदत्ता, उनके बनाए हुए चीजों में यदि कोई भी त्रुटि या किसी प्रकार के त्रुटि के कारण यदि किसी को हानि हो जाता है तो उसके लिए भी परिवाद जो है वो प्रतिकर, मतलब उसके लिए प्रतिकर के लिए दावा कर सकता है। यही यहां पर बोला गया है। यहां पर हानि के बारे में बोल दिया गया, ऊपर हानि के बारे में नहीं बोला गया था, ठीक है। अब आते हैं धारा चौरासी, उत्पाद विनिर्माता का दायित्व क्या है। जो उत्पाद बनाता है उसका दायित्व क्या है। तो उत्पाद में विनिर्माण में त्रुटि, देखिए त्रुटि जो है वो उसका दायित्व है। यदि उसने कोई प्रोडक्ट बनाया तो उसके अंदर त्रुटि नहीं होना चाहिए। उत्पाद डिजाइन त्रुटि, मतलब जो उत्पाद बना रहे हैं उसके डिजाइन में या किसी भी चीज में उससे संबंधित, वो उसको एक डिजाइनर इसलिए बोला गया है यहां पर कि जो भी उत्पाद बनाएगा उसमें कोई त्रुटि नहीं होना चाहिए। विनिर्माण, विनिर्देश से विचलन, विनिर्देश का मतलब होता है कि जो भी आप प्रोडक्ट बनाते हो उसके अंदर में आपको जो निर्देश है वो सही तरीके से जो है वो देना पड़ेगा, नहीं तो वो दायित्व आपका हो जाएगा, ठीक है। मतलब कोई भी प्रोडक्ट होता है उसके अंदर में सभी कुछ जो है वो उसमें लिखा हुआ रहता है, या आप लोगों ने देखा होगा यदि कोई भी प्रोडक्ट है तो उसमें सारा जो है वो डिटेलिंग जो है विनिर्देश जो है वो किया जाता है, ठीक है। तो वही यहां पर बताया गया है, ठीक है, कि सही तरीके से जो है वो उसका विनिर्देश होना चाहिए। उत्पाद वारंटी के अनुरूप नहीं हो, देखिए जो भी उत्पाद मतलब प्रोडक्ट बनाया जाता है उसमें वारंटी कुछ ना कुछ होनी चाहिए, ये यहां पर बताया गया। उत्पाद में कोई चेतावनी नहीं दी गई हो तो पूरा जिम्मेदारी किसका होगा, उत्पाद विनिर्माता का दायित्व कहलाएगा। अब चेतावनी देखिए कहीं कहीं पर ऐसा लिखा रहता है कि इसको खाने से ऐसा हो सकता है या इस, इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से ऐसा हो सकता है, तो चेतावनी उसको आ, क्या करना चाहिए, उत्पाद में डालना चाहिए। यही सब जो है उसके दायित्व होते हैं। इन दायित्वों को अगर वह निर्वहन नहीं करेगा तो परिवादी जो है उसके प्रतिकर के लिए जो है वो क्या होगा, दावा कर सकता है, ठीक है, यही यहां पर बताया गया। धारा पचासी की तरफ आइए, उत्पाद सेवा प्रदत्ता का दायित्व, जो उत्पाद सेवा प्रदत्ता है मतलब कि जो सर्विस दे रहा हो। अभी यहां तो जो है प्रोडक्ट के बारे में बात की गई कि विनिर्माता जो प्रोडक्ट बनाता है उसके लिए, लेकिन यहां पर क्या किया गया, जो सर्विस प्रदान करता है, सर्विस जो हमको कोई सेवा देता हो, मनोरंजन के क्षेत्र में हो, टीवी के क्षेत्र में हो या मोबाइल के क्षेत्र में हो या और भी किसी अन्य क्षेत्र में जिससे सेवा मिलता हो हमको, ठीक है, उस क्षेत्र की बात की जा रही है धारा पचासी के अंदर में। तो यहां पर बोला गया कि उसके द्वारा प्रदान की गई सेवा त्रुटिपूर्ण या अनुचित या कमी वाली या अपर्याप्त थी, उसके लिए वो प्रतिकर के लिए जो है वो परिवादी जो है वो दायर कर सकता है या दावा कर सकता है, क्योंकि जो सेवा उत्पाद जो हमको दे रहा है वो उसमें कोई त्रुटि नहीं होनी चाहिए, अनुचित नहीं होना चाहिए, उसमें कोई कमी नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हम तो सेवा ले रहे हैं ना, सर्विस ले रहे हैं पैसे देकर, ठीक है। लोप या किया गया कोई कार्य उस या उपेक्षा या किसी सूचना का जानबूझकर छिपाना जिससे उसको हानि हो, ये नहीं होना चाहिए। देखिए आपने कोई सर्विस ली, यदि उस सर्विस करता आपको किसी चीज के बारे में क्या कर रहा है, जानबूझकर उसके बारे में कुछ छुपा रहा है जिससे आपको हानि हो सकता है, तो ये उत्पाद सेवा प्रदत्ता का दायित्व होगा।
सेवा प्रदत्ता से किसी हानि को रोकने के लिए पर्याप्त अनुदेश या चेतावनी नहीं जारी की गई हो। आप यदि कोई सर्विस ले रहे हो तो उसमें यदि उसने कोई चेतावनी जारी नहीं की है, यदि उसको करने से कुछ ऐसा होता हो तो उसको जो है अनुदेश या चेतावनी जारी करना चाहिए। ये उसका आ, किसका दायित्व है? ये उत्पाद सेवा प्रदत्ता का दायित्व है जो हमको सर्विस प्रदान करता है। सेवा अभिव्यक्त वारंटी शर्तों के अनुरूप नहीं थी, मतलब कि कोई वारंटी या सेवा में कुछ ऐसा, तो वो भी जो है इसके अंदर में इंक्लूड किया गया है धारा पचासी के अंदर में, सेवा उत्पाद प्रदत्ता का दायित्व के अंदर में। ठीक है, तो ये भी जो है वो एक इंपॉर्टेंट जो है वो अध्याय था, उत्पाद दायित्व, और थोड़ा अच्छे से इसको जो है वो पढ़ लीजिएगा। ठीक है, यदि आपके पास में किताब हो या इस अधिनियम के बारे में कोई नोट्स हो तो। ठीक है, यहां तक जो है वह सिंपल भाषा में आपको समझा दिया गया। ये हो गया आपका अध्याय छह। अब चलते हैं अध्याय सात, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अध्याय सात के अंदर में क्या है? अपराध और शास्तियां, मतलब कि दंड। ये अध्याय सात के अंदर में है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, धारा अट्ठासी के अंदर में केंद्रीय प्राधिकरण के निर्देशों के अनुपालन के लिए दंड जो है वो बताया गया है। मोस्ट आईएमपी, टिक लगा सकते हैं इसमें आप। केंद्रीय प्राधिकरण के निर्देशों के अनुपालन के लिए दंड। ठीक है, तो यहां पर देखिए क्या दंड बताया गया कि केंद्रीय प्राधिकरण के किसी निर्देश का अनुपालन करने में असफल रहता हो, ऐसी अवधि में छह मास तक की कारावास या 20 लाख रुपए तक का जुर्माना या दोनों से दंडित जो है वो किया जा सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, आईएमपी टिक कर, कर लीजिएगा। केंद्रीय प्राधिकरण के किसी भी निर्देश का अनुपालन करने में असफल रहता हो तो छह मास की अवधि तक का कारावास या 20 लाख रुपए तक का जुर्माना दोनों से दंडित किया जा सकता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। धारा 88 और धारा 89 पर आइए। यहां पर बोला गया है कि मिथ्या या भ्रामक विज्ञापन के लिए दंड, धारा 89 भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये दोनों धाराएं अक्सर एग्जाम में जो है वो पूछी जाती है, 88 और 89। आईएमपी टिक कर लीजिए। कोई विनिर्माता जो प्रोडक्ट को बनाता है या सेवा प्रदाता या सर्विस प्रदान करता है, मिथ्या, झूठ या भ्रामक विज्ञापन कारित करता है उस जिससे उपभोक्ता के हित पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, तो दो वर्ष का कारावास या 10 लाख रुपए तक का जुर्माना या दोनों से दंडनीय होगा। ठीक है, देखिए यहां पर जो बोला जा रहा है पहले वो सुनिएगा अच्छे से, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा अपने कॉपी में शॉर्ट नोट्स बनाकर। ठीक है, कि जो विनिर्माता है, जो प्रोडक्ट बनाता है या जो सेवा प्रदान करता है, उन दोनों के द्वारा यदि मिथ्या या भ्रामक विज्ञापन कारित किया जाता है या जारी किया जाता है जिससे उपभोक्ता को प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, तो वो दो वर्ष का कारावास या दस लाख रुपए तक का जुर्माना दोनों से दंडनीय होगा। अब देखिए यहां पर तो दंडनीय हो गया, लेकिन यहां पर बोला है कि प्रत्येक पश्चातवर्ती, इसका मतलब होता है कि वापस से रिपीट करना उसी चीज को। ये जो विनिर्माता या सेवा प्रदाता है, यदि इस कर्म को वापस, मतलब इस जुर्म को वापस रिपीट करता हो वो जैसे पहले कर चुका, वो दो वर्ष का कारावास और दस लाख का जुर्माना उसके ऊपर लग चुका है, यदि वो फिर से उसको दोहराता हो तो अब अपराध के लिए पाँच साल की जेल होगी और पचास लाख तक का उसको दंडनीय अपराध मतलब जो है वो जुर्माना लगेगा, इससे वो दंडनीय होगा, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट था धारा 88 और धारा 89 दोनों को रट डालिए, ठीक है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। धारा 90, अब देखिए धारा 90 में क्या बोला गया, अपद्रव्य का उत्पाद विक्रय या भंडारण, वितरण, आयात के लिए विनिर्माण हेतु दंड। अपद्रव्य का मतलब है कोई ऐसा पदार्थ जिससे किसी को नुकसान हो सकता हो। देखिए अब इसमें क्या है, यदि ऐसे कार्य का परिणाम उपभोक्ता को कोई क्षति है तो छह मास तक का कारावास या एक लाख रुपए तक का जुर्माना से दंडनीय होगा। अपद्रव्य के बारे में बोला जा रहा है, अपद्रव्य आप बहुत अच्छे से समझते हैं, ठीक। तो यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि यदि उसको कोई क्षति हुआ सिर्फ तो छह मास तक का कारावास या एक लाख रुपए तक का जुर्माना। क्षति मतलब ऐसी क्षति का कारित करना जो उपभोक्ता को हुई घोर उपहति की कोटि में नहीं आता। देखिए उपहति मैं अभी आपको समझा रहा हूं। देखिए ऐसा कोई क्षति उसके ऊपर में होता है उपभोक्ता के ऊपर में जिससे उसको घोर उपहति की हानि नहीं होती है, तो एक वर्ष तक का कारावास और तीन लाख रुपए तक का जुर्माना से दंडनीय है, ठीक। और ऐसी क्षति कारित करना जिसका परिणाम उपभोक्ता को हुई घोर उपहति। उपहति का मतलब होता है कि उसको उसके शरीर में चोट या अन्य जो उसके मानसिक तनाव या कुछ भी इस प्रकार का हति या उसको हानि पहुँचता है उसको उपहति कहते हैं, ठीक है। तो यदि वैसा हुआ हो उपभोक्ता को इसके कारण तो सात वर्ष का कारावास और पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना से दंडनीय है। यदि उसके ऊपर क्षति कोई पहुँच रहा है, उसको हानि कुछ पहुँच रहा है, चोट पहुँच रहा है, उसके मानसिक तनाव हो रहा है या ऐसा कुछ हो रहा है जिससे उसको उपहति हो रहा है, ये वर्ड एग्जाम में एज it is जो है वो पूछा जाएगा, इसीलिए इसको ऐसे ही याद रखना है आपको। तो सात वर्ष का कारावास और पाँच लाख तक का जुर्माना से दंडनीय होगा, ठीक है। जिसका परिणाम उपभोक्ता की मृत्यु, यदि इसके कारण उसको उपभोक्ता की मृत्यु हो जाती है तो सात वर्ष से कम कारावास नहीं होगा या जीवन, सॉरी, सात वर्ष से कम का नहीं होगा और आजीवन कारावास तक हो सकता है और दस लाख रुपए से कम का जुर्माना नहीं होगा और उससे वो दंडनीय होगा यदि उसकी मृत्यु हो जाती है इन कारणों से, अपद्रव्य का उत्पाद, विक्रय, भंडारण, वितरण, आयात आदि से, ठीक है। यदि उसकी मृत्यु हो जाती है उपभोक्ता की तो आजीवन कारावास सात वर्ष का या सात वर्ष से लेकर आजीवन कारावास तक या दस लाख से अधिक का जुर्माना जो है वो उसको देना पड़ेगा। और ये ये पॉइंट भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है धारा 90 की, ठीक है, इसको भी याद कर लीजिएगा। धारा 92 में आते हैं, न्यायालय द्वारा अपराधों का संज्ञान। अब न्यायालय द्वारा अपराधों का संज्ञान में क्या आता है, जो मैंने आपको धारा 88 बोला जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है केंद्रीय प्राधिकरण के अनुपालन के शास्ति के लिए, और जो 89 है जिसके अंदर में मिथ्या कथन या भ्रामक विज्ञापन, ये दोनों जो धारा है किसी अपराध का ये सक्षम न्यायालय द्वारा ही संज्ञान में लिया जाएगा। ठीक है, इसको नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है धारा 92, एज इट इज आपके एग्जाम में जो है वो पूछा जा सकता है। ठीक है, कि धारा 88 में क्या बताया गया है और 89 में क्या बताया गया है कि धारा 88 में केंद्रीय प्राधिकरण के निर्देशों के अनुपालन के लिए शास्ति मतलब दंड, और धारा 89 में क्या बताया गया, मिथ्या या भ्रामक विज्ञापन के लिए दंड, और इन दोनों अपराधों का संज्ञान कौन ले सकता है, सक्षम न्यायालय। ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आईएमपी नोट करके नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, अब इसके बाद में आते हैं अध्याय 8 के अंदर में, जो कि हमारा अंतिम अध्याय है और ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, तो इसको जो है वो उतना डिटेलिंग में नहीं बताएंगे, बस कुछ इंपॉर्टेंट इसके अंदर में धारा के बारे में याद रखिए। जैसे कि धारा 101 है, केंद्रीय सरकार को नियम बनाने की शक्ति है इसके अंदर में, ये एज इट इज पूछा जा सकता है। उसके बाद में धारा 102 है, जो राज्य सरकार नियम बनाने की शक्ति है, ये भी आईएमपी है। उसके बाद धारा 103 है, राष्ट्रीय आयोग की जो है वो विधि बनाने मतलब कानून बनाने की शक्ति है। धारा 103 के अंदर, धारा 104 के अंदर केंद्रीय प्राधिकरण की विनियम बनाने की शक्ति है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। और लास्ट में अंतिम आते हैं धारा 107 के अंदर में निरसन और व्यय वृत्ति, ये व्यय वृत्ति है। ठीक है, हमेशा टाइपिंग में गलत हो जाता है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 किसके द्वारा, सॉरी <coughs> निरसन के द्वारा जो है वो निर्देशित किया गया है। सॉरी, यहां पर इसको थोड़ा सा ना आप लोग सुधार लीजिएगा। यहां पर बोला जा रहा है कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 इसके द्वारा निरसित किया गया है। ठीक है, इसके द्वारा निरसित किया गया है, इसको लिख लीजिए यहां पर, निरसित किया गया है। ठीक है, इसको लिख लीजिएगा यहां पर, निरसित किया गया है किसके द्वारा, धारा 107 के द्वारा। और ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। धारा 107 होता है निरसन और व्यय वृत्ति, जिसके अंदर में बोला गया कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 को इसके द्वारा निरसित किया गया है। ठीक है, निरसित मतलब इसको हटा दिया गया है एक तरीके से। ठीक है, तो ये हो गया है आपके 107 धारा उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम दो, 2019 के। ठीक है, मोस्ट आईएमपी थे ये। ठीक, इनको अच्छे से पढ़ लीजिए एक बार, शॉर्ट में आपको सारा चीज समझा दिया गया है। ठीक है, एग्जाम के लैंग्वेज मतलब एग्जाम के सॉरी अधिनियम में जो लैंग्वेज है उससे हटकर आपको सिंपल सिंपल भाषा में जो है वो मतलब सिंपल लैंग्वेज में इसको समझाने की कोशिश की गई है, तो इसको अच्छे से समझ लीजिए और अपने हिसाब से अपने नोट्स भी बना लीजिएगा। ठीक, तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।